हेलो फ्रेंड्स, मैं मनीषा स्वागत करती हूँ आपका MLT Education Point पर। तो आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे, HIV, human immunodeficiency virus, जिसके बारे में आपने कहीं ना कहीं तो सुना ही होगा। तो आज के वीडियो में हम क्या-क्या पढ़ेंगे कि HIV Kya hota hai, Introduction और History, इसका Transmission के बारे में कि ये कैसे फैलता है, इसके Replication के बारे में हम पढ़ेंगे और symptoms भी इसके देखेंगे। तो आइए बात करते हैं HIV यानी कि Human lmmunodeficiency Virus क्या होता है। तो थोड़ा सा इसके नाम पे गौर करते हैं, Human lmmunodeficiency Virus यानी कि ह्यूमन में होने वाली कैसी बीमारी, इम्यूनोडेफिशिएंसी। इम्यूनोडेफिशिएंसी मतलब आपका जो इम्यून सिस्टम है, आपका जो प्रतिरक्षा तंत्र है, उसकी कमी कर देता है, यानी कि जो रोगों से, जो बीमारियों से लड़ता है, जो किसी बैक्टीरिया से, वायरस से लड़ता है, ये उसी की डेफिशिएंसी कर देता है। जब उसी की कमी हो जाएगी तो उसकी वजह से आपको बहुत सारी बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। तो समझ में आया Human lmmunodeficiency Virus क्या होता है। फैमिली की इसकी बात करें तो इसकी फैमिली होती है रेट्रोविरिडिया या रेट्रोवायरस जिसे हम कहते हैं, तो इसीलिए इसे हम रेट्रोवायरस भी कहते हैं। Introduction and morphology, these are RNA virus. ये यहाँ पे व्यूज होगा तो आरएनए वायरस है, ठीक है, यानी कि ये क्या है, एक आरएनए वायरस है। वायरस जो है वो दो टाइप के होते हैं, डीएनए वायरस और आरएनए वायरस। तो ये हमारा कौन सा है, आरएनए वायरस है। ये याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है कि HIV कौन सा वायरस है, तो वो एक आरएनए वायरस है। They possess a unique enzyme. ये HIV virus क्या है, एक यूनिक एंजाइम प्रोड्यूस करता है जिसे हम कहते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। इसका काम क्या होता है, डीएनए का सिंथेसिस करना, क्योंकि Replication किसके द्वारा होगा, डीएनए के द्वारा, तो डीएनए बनाना ज़रूरी है। वो कौन बनाएगा, ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। कहाँ से बनाएगा, इस आरएनए वायरस से। ये जो आरएनए वायरस है हमारे पास, इसके द्वारा ये क्या बनाएगा, डीएनए बनाएगा। और क-, कौन इस, इसमें इंपॉर्टेंट रोल किसका है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज का। After they infect a host cell, host cell को इन्फेक्ट करने के बाद, इसीलिए ये ह्यूमन में क्यों होता है, क्योंकि इसको Replication के लिए एक होस्ट सेल की ज़रूरत होती है। They are spherical and eighty to one ten N M in diameter. इसका डायमीटर कितना होता है, 80 से 110 एन एम। तो इसमें इंपॉर्टेंट ये है एक तो कि HIV जो है वो आरएनए वायरस है, इसकी फैमिली रेट्रोविरिडी है और ये एक स्पेशल टाइप का, अ, एंजाइम प्रोड्यूस करता है जिसे हम कहते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। अगला बात करते हैं इसकी History के बारे में। तो इसका फर्स्ट केस जो है वो कहाँ पे देखा गया था, एड्स का वाज डिस्क्राइब फ्रॉम न्यूयॉर्क में देखा गया था इन 1981 में, और पेरिस में इसका देखा गया था इन 1983। उसके बाद जब इंडिया में ये इन 1986, ये यहाँ पे 3 है तो यहाँ पे इन 1906 आएगा, 96 में चेन्नई में देखा गया था। तो क्वेश्चन इसमें से भी बनता है कि HIV का फर्स्ट केस कहाँ पे देखा गया था, तो, अ, यूएसए में इन 1981 में, और इंडिया में कब देखा गया तो चेन्नई में इन 1906 में देखा गया था। अब चलते हैं हम इसके स्ट्रक्चर के ऊपर कि क्या HIV भी कोरोना जैसा ही डरावना है, डरावना वायरस है? जी हाँ, वायरस तो लगभग सभी डरावने ही होते हैं, तो संभल के रहना। चलो बात करते हैं अपने स्ट्रक्चर के ऊपर कि इसका स्ट्रक्चर क्या होता है। स्ट्रक्चर में हम अपने पहले डायग्राम को देखते हैं। तो ये रहा HIV का डरावना स्ट्रक्चर, जिसमें हमने पहले जो वायरस की मार्फोलॉजी स्ट्रक्चर, इसके ऊपर मैं पहले वीडियो बना चुकी हूँ, तो उसमें हमने देखा था, उसमें मैंने डिटेल में स्ट्रक्चर के बारे में बात करी है। तो उसमें हमने देखा था कि कुछ वायरस जो होते हैं वो इन्वेलप वायरस होते हैं और कुछ नॉन इन्वेलप वायरस होते हैं। तो HIV हमारा कौन सा इन्वेलप वायरस है। तो ये रहा हमारा इन्वेलप। अब इस इन्वेलप में दो पार्ट होते हैं, एक तो होता है लिपिड पार्ट और एक होता है हमारा प्रोटीन पार्ट, ठीक है। यानी कि ये हमारा इन्वेलप है, ये हमारा लिपिड पार्ट है, जो कि इसको कहाँ से प्राप्त होता है, होस्ट सेल की मेम्ब्रेन से। यानी कि जब वायरस का Replication हो जाता है उसके बाद में जब वायरस वो बाहर निकलता है तो ये लिपिड पार्ट जो है वो उसकी सेल मेम्ब्रेन से लेके निकलता है। तो ये जो लिपिड पार्ट है होस्ट सेल मेम्ब्रेन से डराइव्ड होता है। उसके बाद ये जो जी पी वन ट्वेंटी और जी पी फोर्टी वन है, G P stand for glycoprotein. G P का मतलब क्या है यहाँ पे, ग्लाइकोप्रोटीन। पहले बात करते हैं जी पी वन ट्वेंटी के बारे में, यानी कि ग्लाइकोप्रोटीन वन ट्वेंटी। ये जो आपको स्पाइक लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है, इसका काम क्या होता है, जब ये होस्ट सेल के अंदर इंटर होता है वहाँ पे प्रेजेंट सी डी फोर रिसेप्टर से जाके ये बाइंड होता है। क्लियर है क्या फंक्शन होता है इसका? ये जो होस्ट सेल मेम्ब्रेन के अंदर, होस्ट सेल के अंदर इंटर होता है तो उसके ऊपर प्रेजेंट सी डी फोर रिसेप्टर से जाके ये बाइंड होता है जी पी वन ट्वेंटी यानी कि ग्लाइकोप्रोटीन वन ट्वेंटी। अब जी पी फोर्टी वन की बात करें तो ये फ्यूज़न करवाता है किसके बीच में, वायरल और सेल्यूलर मेम्ब्रेन के बीच में। और इसे हम ट्रांस मेम्ब्रेन भी कहते हैं क्योंकि ये इसके अंदर धंसा हुआ है, ठीक है। इन्वेलप की बात तो हो गई, अब ये यहाँ तक हो गई। अगला क्या है हमारा, मैट्रिक्स। मैट्रिक्स क्या करता है, ये जो हमारी कोर है इसको और इन्वेलप को जोड़ के रखता है, ठीक है। उसके बाद में अगला है हमारा कोर, जिसे हम कैप्सिड भी कहते हैं। तो ये हमारे न्यूक्लिक एसिड को कवर करके रखती है, इसीलिए हम इसे न्यूक्लियो कैप्सिड भी कहते हैं, क्योंकि ये किसको कवर करके रख रही है, न्यूक्लिक एसिड को। और कैप्सिड इसे कह रहे हैं जो कि प्रोटीन का बना हुआ है, ये छोटे छोटे प्रोटीन की बनी हुई है, इसलिए ऐसे हम न्यूक्लियो कैप्सिड कहते हैं। उसके बाद में अगला है हमारा रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेस। ये हमारा जो आपको यहाँ पे गोल गोल बिंदु दिख रहे हैं, ये हमारा क्या है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेस, जो कि एक ऐसा स्पेशल एंजाइम है जो कि HIV के द्वारा से प्रोड्यूस होता है, जो क्या करता है, आरएनए से डीएनए बनाने का काम करता है। और ये अंदर जो है हमारे दो सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए है। तो ये स्ट्रक्चर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक बार हम इसकी थ्योरी भी देख लेते हैं।
वही जो मैंने आपको बताया कि सबसे पहले हमने इन्वेलप देखा था, तो HIV एक इन्वेलप्ड वायरस है और लिपिड पार्ट जो है उसका सेल मेम्ब्रेन से प्राप्त होता है और प्रोटीन पार्ट जो होता है उसमें दो कंपोनेंट होते हैं, कौन-कौन से, एक तो जी पी वन ट्वेंटी और एक होता है G P forty one. G P one twenty जो होता है उसका काम क्या होता है, जब वायरस जो है वो सेल में, होस्ट सेल के अंदर इंटर होता है तो उसके ऊपर प्रेजेंट सी डी फोर रिसेप्टर से जाके बाइंड होना। फोर्टी वन जो है जी पी फोर्टी वन का काम क्या होता है, fusion between viral and cellular membrane, और इसे हम ट्रांस मेम्ब्रेन भी कहते हैं। उसके बाद में क्या आ गया था हमारा न्यूक्लियोकैप्सिड, जिसे हम कोर कह रहे थे, ठीक है। ये आपको दिख रहा है यहाँ पे कोर जो कि प्रोटीन की बनी हुई है। तो virus core is surrounded by a nucleocapsid composed of protein, जो कि किसकी बनी हुई है, प्रोटीन की बनी हुई है, और किसको कवर करके रखती है, हमारे न्यूक्लिक एसिड को, सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए को, तो इसीलिए इसे हम न्यूक्लियोकैप्सिड कहते हैं। आरएनए, इसमें two identical copies of single standard positive sense RNA genome इसमें होते हैं। वायरल एंजाइम कौन सा होता है, तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम होता है। One of the most important MCQ कि कौन सा एंजाइम, तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम HIV के द्वारा प्रोड्यूस होता है, जो कि आरएनए को आरएनए से डीएनए बनाने का काम करता है। अब बात करते हैं हम हमारे पैथोजेनेसिस के बारे में कि कैसे HIV का Transmission होता है और कैसे Replication होता है और किस तरीके से ये बीमारी हमारे लिए जानलेवा भी बन सकती है। बात करते हैं पैथोजेनेसिस में मोड ऑफ Transmission की कि HIV कैसे ट्रांसमिट होता है। तो HIV is mainly transmitted by body fluid, can be divided into four types. ये बॉडी फ्लूइड्स के द्वारा ट्रांसमिटेड होता है मेनली, जो कि फोर टाइप में डिवाइड किया है हमने। कैसे, तो ये हमारे टाइप्स। तो सबसे मेन और इम्पोर्टेंट जो है जिसके द्वारा ट्रांसमिट हो सकता है HIV, वो है हमारा ब्लड ट्रांसफ्यूज़न। ब्लड ट्रांसफ्यूज़न यानी कि ब्लड के कंपोनेंट या फिर ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन के द्वारा भी हो सकता है, पर जो मेन जो होता है वो ब्लड ट्रांसफ्यूज़न के द्वारा होता है। जैसे किसी को अर्जेंट रिक्वायर्ड है ब्लड की, उसका हीमोग्लोबिन जो है वो बहुत ही ज़्यादा कम हो गया है, उसको अभी ब्लड चढ़ाना पड़ेगा, तो जल्दबाजी में क्या करते हैं कि जो डोनर है उसको मान लो अभी अभी इन्फेक्शन हुआ है तो पॉजिटिव नहीं आया है या क्लियर आपको शो नहीं हो रहा है, आपने जल्दबाजी में अगर उसको ब्लड चढ़ा दिया है तो जिसको आपने ब्लड चढ़ाया है उसको भी ये इन्फेक्शन हो सकता है और उसके लिए भी ये बीमारी जानलेवा हो सकती है। ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन से, जैसे कि कोई भी किसी को आप अपने किडनी डोनेट करी है और भी अदर ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन होते हैं तो उसके कारण हो सकता है। सेकेंड है सेक्सुअल मोड। सेक्सुअल मोड में ये भी मोस्ट कॉमन मोड है क्योंकि इसमें भी किसी को पता नहीं रहता है कि इसको HIV है, तो इसके कारण भी ये बीमारी बहुत ज़्यादा फैल रही है। जैसे कि वेजाइनल के द्वारा या फिर एनाल इंटरकोर्स के द्वारा। तो वेजाइनल जो है वो मोस्ट कॉमन मोड है, बट एनाल जो है उसके कारण भी हायर रिस्क हो सकती है। अगला है प्रीक्यूटेनियस या फिर म्यूकोजल। प्रीक्यूटेनियस में जैसे नीडल स्टिक इंजरी है, आपने किसी का ब्लड कलेक्शन किया है और कलेक्शन करने के बाद अगर उसको आप रिकैप कर रहे हो, आपको पता नहीं है कि उसको HIV है, और अगर वो नीडल आपको भी चुभ जाती है तो उस नीडल के ऊपर जो प्रेजेंट ब्लड है उसमें भी वायरस है, तो उसके कारण आपके ब्लड के अंदर वो ट्रांसफ्यूज़ हो सकता है और आपको भी वो बीमारी हो सकती है। तो हमेशा ग्लव्स पहन के फिर ही काम करें और हमेशा सावधानी पूर्वक काम करें। उसके बाद रेज़र के द्वारा, रेज़र जैसे कि शेविंग बनवाने के लिए जाते हैं तो वो उसमें जो रेज़र यूज़ करते हैं तो उसमें अगर किसी को कट लग जाता है तो उस रेज़र के ऊपर जो ब्लड आ गया है, कट लगेगा तो ब्लड तो आएगा ही सही, तो फिर अगर आपने रेज़र चेंज नहीं करी है और दूसरे पर्सन के लिए भी फिर आपने वही रेज़र यूज़ करी तो मान लो उसको भी कट लग गया तो वो उसके द्वारा भी ट्रांसमिट हो सकता है। इंजेक्शन ड्रग, ड्रग इंजेक्शन के द्वारा, टेटू के द्वारा, कोई टेटू बनवाता है तो उसके द्वारा भी हो सकता है क्योंकि उसमें भी ब्लड कॉन्टेक्ट होता है। उसके बाद में पेरिनेटल मोड में ड्यूरिंग प्रेगनेंसी या फिर ब्रेस्ट फीडिंग के कारण हो सकता है। क्योंकि जब बच्चा होता है तो माँ का और बच्चे का जब ब्लड मिलता है तो उसके कारण अगर माँ को इन्फेक्शन है तो बच्चे को भी हो सकता है। ब्रेस्ट फीडिंग वैसे वो भी एक बॉडी फ्लूइड ही है तो उसके द्वारा भी हो सकता है, पर बच्चे के अंदर स्टमक में जो एच सी एल प्रेजेंट है वैसे वो उसको किल कर देता है, बट फिर भी ये बॉडी फ्लूइड में ही आता है। ये जो पेरिनेटल मोड है को लिखा हुआ है, ये इसमें डबल लिखा गया है। तो इन इन चीज़ों के कांटेक्ट में आने से आपको भी HIV हो सकता है, तो ध्यान रखिए क्योंकि ये एक बहुत ही खतरनाक बीमारी है। सो Transmission कैसे होता है ये तो हमने देख लिया। अब हम बात करते हैं इसके Replication के बारे में कि कैसे ये एक होस्ट के सेल के अंदर रेप्लिकेट होता है, कैसे अटैचमेंट होता है, कैसे इसका पेनिट्रेशन होता है, कैसे Replication होता है। तो सबसे पहले हम इसका डायग्राम देखते हैं। डायग्राम में समझने के बाद हम इसकी थ्योरी पे आएंगे। अगर आपको ये फोटो सीधा दिखाई दे रहा है तो फिर कोई दिक्कत नहीं, अगर नहीं दिखाई दे रहा है तो आप मोबाइल को सीधा करके देख सकते हो। तो फर्स्ट वन क्या होता है, ये हमारा HIV है, तो ये आया कहाँ पर, हमारी बॉडी के अंदर, और ये हमारी सेल मेम्ब्रेन है और इसके ऊपर क्या प्रेजेंट है, सी डी फोर रिसेप्टर, और इससे आके ये क्या हो गया, अटैच हो गया। तो इसको हम क्या कह रहे हैं, अटैचमेंट, यानी कि वायरस आया और इस हमारे C D four C D four receptor से आके बाइंड हो गया, इसे हम कह रहे हैं अटैचमेंट। और ये अटैचमेंट किसके द्वारा हुआ, हमारे जो वायरस के ऊपर जो जी पी वन ट्वेंटी जो मैंने आपको स्ट्रक्चर में बताया था वो प्रेजेंट था, वो आके यहाँ पे इस सी डी फोर रिसेप्टर से आके बाइंड हुआ। उसके बाद देन ये जो हमारा जी पी वन ट्वेंटी के बाद में जी पी फोर्टी वन प्रेजेंट था, इसके द्वारा क्या हो रहा था, फ्यूजन हो रहा था, जो मैंने आपको बताया था स्ट्रक्चर में। तो उसके बाद क्या होगा, ये फ्यूजन होगा। फ्यूजन हो रहा है किसके द्वारा, जी पी फोर्टी वन के द्वारा। अब फ्यूजन होने के बाद में क्या होगा, पेनिट्रेशन। पेनिट्रेशन मतलब कि वो अंदर इंटर करेगा होस्ट सेल के अंदर, और अगर अंदर इंटर कर रहा है तो उसके ऊपर और भी क्या क्या प्रेजेंट थे स्ट्रक्चर में हमने देखा था, मैट्रिक्स प्रेजेंट था, कोर प्रेजेंट थी, तो ये इस सेल मेम्ब्रेन के अंदर क्या हो जाएगी, फ्यूज हो जाएगी। तो पेनिट्रेशन तो हो गया, मतलब कि अंदर इंटर करना, और फ्यूज हो रहा है, अंदर फ्यूज होके ने फिर क्या कर रहा है, ये जो अंदर आरएनए प्रेजेंट है उसको रिलीज कर रहा है, तो उसको हम क्या कर रहे हैं, अनकोटिंग। अनकोटिंग मतलब कि ये जो कोट थी इसके ऊपर, किसकी, वो जो कोर थी प्रोटीन की, वो इसके साथ फ्यूज हो गई है सेल मेम्ब्रेन के साथ, और इस सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए को और इस रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम को ये रिलीज कर रहा है। इस प्रोसेस को हम क्या कह रहे हैं, अनकोटिंग। क्लियर है। सबसे पहले बाइंड हुआ सी डी फोर रिसेप्टर के साथ, उसे हमने कहा अटैचमेंट। उसके बाद फ्यूजन हुआ, फ्यूजन हुआ किसके द्वारा, ये जो जी पी फोर्टी वन था उसके द्वारा। देन पेनिट्रेशन हुआ, वो HIV जो है अंदर इंटर हुआ, तो उसे हम क्या कह रहे हैं, पेनिट्रेशन। अंदर मतलब वो सेल के अंदर नहीं, सेल मेम्ब्रेन के साथ ऊपर आया, और उसके बाद में क्या हुआ, वो जो कोर थी प्रोटीन की और वो मैट्रिक्स इसके साथ फ्यूज़ हो गया है, और इस सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए को रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज को अंदर रिलीज कर रहा है, और इस प्रोसेस को हमने क्या कहा, अनकोटिंग। अभी ये जो आरएनए है वो होस्ट सेल के अंदर इंटर हो चुका है, और HIV सबसे पहले कौन से सेल को इफेक्ट करता है, तो ये सी डी फोर रिसेप्टर जैसे कि हमारी टी हेल्पर सेल है उसके ऊपर प्रेजेंट होता है, मैक्रोफेज के ऊपर प्रेजेंट होता है, तो सबसे पहले टी हेल्पर सेल को ये इफेक्ट कर सकता है, और ये टी हेल्पर सेल को इफेक्ट कर रहा है, इसीलिए हम इसको कह रहे हैं इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस, क्योंकि ये टी हेल्पर सेल का काम क्या होता है, हमारी ये जो बाकी की जो इम्यून सेल है उनको जाके एक्टिव करना कि हाँ ये वाला वायरस आया है, ये वाला एंटीजन आया है या बैक्टीरिया आया है, तो आप सब इसको जाके मारो। अब जब ये ही नहीं बचेगा तो संदेश तो किसी के पास पहुंचेगा ही नहीं, और अगर संदेश नहीं पहुंचेगा तो उनको पता ही नहीं है कि हमारी बॉडी में क्या हो रहा है, तो वो चुपचाप बैठी रहेगी और ये वायरस अपना काम करता रहेगा और हमारी सारी टी हेल्पर सेल को मार देगा। चलो टॉपिक पे आते हैं। वैसे ये भी मैं टॉपिक के बाहर नहीं गई थी। हम्म, तो सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए जो है हमारा ये अंदर रिलीज हो गया है। उसके बाद में क्या, ये इसके ऊपर जो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेस एंजाइम प्रेजेंट है ये क्या करेगा, इस आरएनए से क्या बनाएगा, डीएनए बनाएगा, और इसे हम क्या कह रहे हैं, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। तो इस आरएनए के द्वारा अब डीएनए बनने के बाद में ये डीएनए जाएगा किसके, होस्ट सेल के न्यूक्लियस के अंदर। तो ये न्यूक्लियस में जाने के बाद में ये जो होस्ट सेल का डीएनए है इसके साथ में जाके क्या हो जाता है, कंबाइन हो जाता है, और इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, इंटीग्रेशन। यानी कि अब क्या हो गया, ये जो डीएनए है जैसे जैसे ये डीएनए रेप्लिकेट करेगा हमारा, साथ साथ में क्या होगा, वायरस डीएनए भी रेप्लिकेट करेगा, और उसके बाद ये क्या बनाएगा, एक ये जो लॉन्ग चेन है ये बनाएगा प्रोटीन की, जिसे हम H I V M R N A कहेंगे। अब ये न्यूक्लियस से बाहर निकलेंगे, फिर ये दो निकलेंगे, उसमें से ये एक जो जाएगा ये यहाँ पे चला जाएगा, फिर जो दूसरा जो है वो राइबोसोम के पास जाएगा, वो प्रोटीन को लेके आएगा। इस प्रकार ये दोनों जो है वो सेल सरफेस पे जाके के बैठ जाएंगे, यानी कि मतलब ये जो हमारा आरएनए है ये भी और साथ साथ में ये सारे प्रोटीन भी और असेंबल हो जाएगा कहाँ पे, इनटू इमेच्योर HIV. तो ये क्या बन जाएगा हमारा इमेच्योर HIV, और इस प्रोसेस को हम क्या कह रहे हैं, असेंबली। उसके बाद में बडिंग होगी, यानी कि ये जो हमारा इमेच्योर HIV है ये बाहर निकल जाएगा इस सेल से और प्रोटीज एंजाइम इसको कन्वर्ट करेगा किसमें, इमेच्योर से एक मैच्योर HIV में। उसके बाद ये जाके हमारी अदर टी हेल्पर सेल को इफेक्ट करेगा और इसी प्रकार हमारी जो टी हेल्पर सेल है वो रिड्यूस होती जाएगी और हमारी इम्यूनिटी जो है वो वीक होती जाएगी। तो एक बार मैं आपको इसकी थ्योरी भी बता देती हूँ। थ्योरी में भी वही है जो हमने डायग्राम में देखा। डायग्राम हमने पहले इसलिए देखा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो Replication में क्या हुआ, सबसे पहले अटैचमेंट हुआ, वो वायरस हमारी बॉडी के अंदर इंटर हुआ, वो हमारे किससे आके बाइंड हुआ, C D four, C D four receptor of T helper cell, ये जो टी हेल्पर सेल है उसके ऊपर present T C D four cell उससे जाके बाइंड हुआ। उसके बाद में क्या हुआ, फ्यूजन हुआ। फ्यूजन हुआ अटैचमेंट के बाद में रिसेप्टर और को रिसेप्टर ऑफ जी पी वन ट्वेंटी के द्वारा क्या हुआ, बाइंड हुआ था जी पी वन ट्वेंटी के द्वारा, और फ्यूजन होगा किसके द्वारा, प्रोटीन जी पी फोर्टी वन के द्वारा। उसके बाद वो अंदर पेनिट्रेट करेगा, उसके अंदर पेनिट्रेट करने के बाद में अनकोटिंग, यानी कि वो उस वायरल आरएनए और एंजाइम को अंदर रिलीज करेगा, और उस प्रोसेस को हम क्या कह रहे हैं, अनकोटिंग। अब वो आरएनए अंदर रिलीज हो गया है। रिलीज होने के बाद में ये जो हमारा रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम प्रेजेंट है वो क्या करेगा, उस आरएनए से क्या बनाएगा, सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए से सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए बनाएगा। सिंगल स्टैंडर्ड हमने इसको क्यों कहा, क्योंकि ये जो है सिंगल स्टैंडर्ड है वो इस तरीके का है, डबल स्टैंडर्ड अगर होता तो वो इस तरीके का होता, ठीक है। ये डबल स्टैंडर्ड है और ये है सिंगल स्टैंडर्ड। ये सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए जो है वो सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए बनाएगा, और उसके बाद में ये सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए जो है वो रेप्लिकेट होगा और डबल स्टैंडर्ड डीएनए बनाएगा। तो आरएनए किसकी हेल्प से, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज की हेल्प से क्या बना, डीएनए बना, उसे हम क्या कह रहे हैं, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन इसे क्यों कह रहे हैं हम, क्योंकि जनरली क्या होता है, डीएनए से आरएनए बनता है, रिवर्स प्रोसेस हो रही है, यानी कि आरएनए से डीएनए बन रहा है, तो क्या हो रहा है, वो रिवर्स हो रहा है, इसलिए हम क्या कह रहे हैं इसे रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। उसके बाद में डीएनए बन गया है, अब वो डीएनए जाएगा कहाँ पे, उस न्यूक्लियस के अंदर। न्यूक्लियस के अंदर जाके वो जो होस्ट सेल क्रोमोसोम है उससे जाके इंटीग्रेट हो जाएगा, यानी कि वो उससे जाके कंबाइन हो जाएगा। उस प्रोसेस को हम क्या कह रहे हैं, इंटीग्रेशन। उसके बाद में कंबाइन होने के बाद में क्या होगा, Replication होगा, और Replication होगा तो क्या होगा, प्रोड्यूस करेंगे क्या, वो डीएनए क्या प्रोड्यूस करेगा, लॉन्ग चेन ऑफ HIV.
प्रोटीन जो कि क्या कर सकता है, which can be use to build up more HIV बन सकते हैं उसके द्वारा। अब वो जो सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए बन गया है वो जाएगा किसके पास में, राइबोसोम के पास में, वहाँ से वो प्रोटीन लेके आएगा, ठीक है। उसके बाद में ये सारे जो, ये दोनों जो हमारे सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए बने हैं, ये प्रोटीन और ये सब कहाँ पे जाएंगे, सरफेस, सेल की सरफेस के ऊपर उधर मूव करेंगे। HIV protein and RNA दोनों मूव करेंगे किधर, सेल की सरफेस के इधर, और असेंबल होंगे काय में, इमेच्योर HIV में। और जैसे ही इमेच्योर HIV बना वो सेल से आउट हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा और प्रोटीएज एक्टिवेट करेगा किसको, इस इमेच्योर सेल को इनटू मैच्योर HIV में। यानी कि ये प्रोटीएज किसको एक्टिवेट करेगा, ये जो इमेच्योर HIV है इसको मैच्योर इन्फेक्शन HIV में, यानी कि ये जो अब HIV है हमारा मैच्योर HIV है वो और इन्फेक्शन कोज कर सकता है, बाकी की जो अदर सेल है उनको भी अफेक्ट कर सकता है। तो किस तरीके से Replication होता है सेल के अंदर ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और इस प्रोसेस को कम से कम पाँच से दस साल लगते हैं, इसीलिए HIV जो है वो कम से कम पाँच से आठ साल तक सिम्टमलेस होता है। कैसे होता है वो हम आगे सिम्टम में देखेंगे। बात करते हैं Symptoms की, तो Symptoms में इसका इंक्यूबेशन पीरियड जो होता है वो मैंने अभी आपको बताया पाँच से दस साल इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है। उसके बाद में अगला बात करें तो इसकी तीन स्टेज होती है। एक होती है acute infection, acute infection asymptomatic stage होती है, और एक और होती है हमारी AIDS related complex, AIDS related complex यानी कि सिम्टोमेटिक HIV इन्फेक्शन। तो सबसे पहले बात करते हैं हम एक्यूट इन्फेक्शन की। एक्यूट इन्फेक्शन वो स्टेज है जब HIV जो है वो होस्ट सेल के अंदर इंटर होता है। तो इंटर होने के तीन से छः सप्ताह के बीच आपको वो सिम्टम शो करेगा जिसे हम कह रहे हैं प्राइमरी इन्फेक्शन, क्योंकि प्राइमरी इन्फेक्शन अभी अभी HIV आपकी बॉडी के अंदर इंटर हुआ है। तो फीवर जो एक कॉमन सिम्टम है वो हेडेक हो सकता है, मेलाइज यानी कि आप डिस्कम्फर्ट रहेंगे, आपको पता नहीं चलेगा कि मुझे कौन सी बीमारी है। तो कुछ इस तरह के सिम्टम आपको दिखाई देंगे। या फिर लिम्फेडेनोपैथी, लिम्फेडेनोपैथी यानी कि लिम्फ नोड का इनलार्जमेंट। ये जो लिम्फेडेनोपैथी है, पैथी है ये आपको हर स्टेज में दिखाई देगी क्योंकि इसमें लिम्फ नोड का इनलार्जमेंट होता है। और HIV destroy the infected T cell and spills over into blood stream. ये हम इस एक्यूट इन्फेक्शन एक्यूट स्टेज में ही इसको देख रहे हैं ना, इसमें लिम्फेडेनोपैथी का इनलार्जमेंट, इनलार्जमेंट भी हो रहा है। और HIV किसको डिस्ट्रॉय करता है, टी सेल को, जो टी हेल्पर सेल है हमारी उसको इन्फेक्ट करता है। तो ये जो हमारी सारी टी हेल्पर सेल है उसको धीरे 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 इन्फेक्ट करने लग जाएगा, तो उसके नंबर भी रिड्यूस होने लग जाएंगे। यानी कि जैसे जैसे इन्फेक्शन बढ़ता जाएगा वैसे वैसे हमारी टी हेल्पर सेल जो है वो खत्म होती जाएगी। ठीक है, तो एक्यूट स्टेज में क्या होता है, जब होस्ट सेल के अंदर इंटर होता है तो उसके थ्री टू सिक्स वीक के अंदर क्या आपको Symptoms जो है वो थोड़े बहुत दिखने लग जाएंगे, जैसे फीवर, हेडेक, मेलाइज, आप थोड़े से डिस्कम्फर्ट होंगे।
लिम्फ नोड का इनलार्जमेंट हो सकता है, टी सेल जो है वो धीरे धीरे डिस्ट्रॉय होने लग जाएगी, तो थोड़ी इम्यूनिटी वीक होने के कारण थोड़े Symptoms शो हो सकते हैं। उसके बाद में एसिम्टोमेटिक स्टेज, एसिम्टोमेटिक स्टेज यानी कि इसे हम कहते हैं लेटेंट इन्फेक्शन। लेटेंट इन्फेक्शन मतलब कि अब जो है वो HIV आपके अंदर इंटर हो गया है और उसने अपना काम जो है वो शुरू कर दिया है, यानी कि उसने अपनी मल्टीप्लिकेशन की प्रोसेस जो है वो शुरू कर दी है और उसी प्रोसेस में टाइम लगता है कम से कम आठ से दस साल, इसीलिए इसका इंक्यूबेशन पीरियड जो है वो ज़्यादा होता है। Symptomless infection last several year, यानी कि कई साल तक हो सकता है। सिम्टमलेस इन्फेक्शन जो है आपको रह सकता है। The immune response can not clear the infection completely, यानी कि जो हमारा इम्यून सिस्टम है उसको ये क्लियर नहीं कर पाता है कि कौन सी बीमारी हुई है, तो उसके कारण ये Symptoms जो है वो नहीं दे पाता है। Cell persist in the lymph node and there is a high level of ongoing viral replication. और धीरे धीरे जो है लिम्फ नोड का इनलार्जमेंट होने लग जाएगा, लिम्फेडेनोपैथी, तो उसमें स्वेलिंग भी आपको फील होने लग जाएगी। पहले जो हमने आपको बताया था एक्यूट इन्फेक्शन में, उसमें आपको स्वेलिंग जो है वो फील नहीं होगी, आपको क्लियर समझ में नहीं आएगा। इसमें आप क्लियर बस ये देख सकते हो कि हाँ लिम्फ नोड में स्वेलिंग है, इसीलिए हम इसे कहते हैं परसिस्टेंट जनरलाइज्ड लिम्फोडेनोपैथी या फिर माइनर अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन, यानी कि मतलब इम्यूनिटी जो है वो बहुत वीक होने के कारण आपको बहुत कोई सी भी अदर बीमारी भी हो सकती है। जैसे कि एक नॉर्मल पेशेंट है और एक ऐसा पेशेंट है जिसको ये बीमारी है जो HIV इन्फेक्टेड है, तो कोई भी बैक्टीरिया हो जैसे कि डायरिया है, तो उसके लिए जो बैक्टीरिया है वो इसके अंदर भी इसको भी इन्फेक्ट करने के लिए गया और इसको भी इन्फेक्ट करने के लिए के लिए गया, पर इसको तो मान लो कुछ भी नहीं होगा, पर इसको ये डायरिया हो सकता है क्योंकि इसकी इम्यूनिटी जो है वो बहुत ज़्यादा वीक हो गई है, तो इसके कारण इसको ये बीमारी भी हो सकती है। तो धीरे धीरे क्या होता है, इसी प्रकार बहुत सारी बीमारियां जो आके इसको इन्फेक्ट करने लग जाती है और ये HIV इन्फेक्शन से एक सिंड्रोम का रूप ले लेती है और उसे हम कहते हैं एड्स। एड्स का नाम आपने सुना ही होगा, एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम। आगे बताऊंगी, ये देख लेते हैं अपन थोड़ा सा और। The period of may last for ten year, ten year तक मैंने आपको बता ही दिया है। The T helper cell continue to decrease होने लग जाएगी। अब उसकी प्रोसेस में जितना टाइम लगना था लग गया है, उसका सारा जो उसका HIV ने उसका काम कर लिया है। अगला है हमारा एड्स से रिलेटेड कॉम्प्लेक्स, जिसे हम सिम्टोमेटिक HIV इन्फेक्शन कहते हैं, यानी कि अब जो उसकी Replication के स्टेज जो है वो ख़त्म हो चुकी है, वो जो सिम्टम एसिम्टोमेटिक स्टेज थी उसका पीरियड जो है वो ख़त्म हो चुका है। तो अब ये जो स्टेज है ये बहुत ख़तरनाक स्टेज होती है क्योंकि इसमें आपको बहुत सारे बीमारियों से सामना करना पड़ सकता है। So after variable period of clinical latency the C D four T cell level start falling, यानी कि ये जो आफ्टर वेरिएबल पीरियड इसका जो भी पीरियड था वो ख़त्म होने के बाद में ये जो हमारे टी हेल्पर सेल है उसके काउंट जो है वो बहुत ही ज़्यादा रिड्यूस होने लग जाएंगे। और जब टी हेल्पर सेल रिड्यूस होंगी तो क्या होगा, हमारी इम्यूनिटी जो है वो वीक होगी और इम्यूनिटी वीक होगी तो हमें बहुत सारी बीमारियों का सामना कर, करना पड़ सकता है। कोई सा भी बैक्टीरिया हमारी बॉडी के अंदर इंटर हो सकता है और हमें बीमारी कॉज कर सकता है।
अनएक्सप्लेन्ड डायरिया हो सकता है, और अगर डायरिया होगा तो क्या होगा, आपकी एनर्जी लॉस हो जाएगी, आप में एनर्जी ही नहीं बचेगी, क्योंकि आप जो भी खाओगे वो डायरिया के थ्रू क्या हो जाएगा, बॉडी से बाहर हो जाएगा, और उसी के कारण वेट लॉस भी हो सकता है, आपको बहुत ज़्यादा थकान होने लग जाएगी, कंटिन्यू फीवर आएगा, मेलाइज हो सकता है, नाइट स्वेट हो सकता है, बहुत ही माइल्ड अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन मैंने आपको बताया ही था कि बहुत सारी बीमारियां आपको इन्फेक्ट कर सकती है। ओरल थ्रश हो सकता है, यानी कि जीआईटी इन्फेक्शन हो सकता है, आपके मुंह में कैंसर हो सकता है, स्प्लेनोमेगली यानी कि स्प्लेन का इनलार्जमेंट भी हो सकता है, और लिम्फेडेनोपैथी के बारे में आप मैंने आपको बता ही दिया है। तो इस कंडीशन में जाके आप पहचान सकते हो कि हाँ आपको ये बीमारी है सिम्टम के द्वारा। बाकी जो अदर डायग्नोज करने के लिए हम जो भी टेस्ट लगाते हैं उनके बारे में हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे, जब उसमें लैब डायग्नोसिस के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। लैब डायग्नोसिस को मैंने इसमें इंक्लूड नहीं किया है क्योंकि वीडियो भी बहुत बड़ा बन जाता है और कन्फ्यूज़न भी बहुत ज़्यादा हो जाता है, इसीलिए हम लैब डायग्नोसिस को नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो ये जो लास्ट की कंडीशन हो जाती है इसे हमने एड्स रिलेटेड कॉम्प्लेक्स क्यों कहा है, क्योंकि ये यहाँ पे क्या बन जाता है, एक सिंड्रोम बन जाता है बहुत सारी बीमारियों का। HIV इन्फेक्शन यानी कि आपको केवल HIV virus ने इन्फेक्ट किया था, इसीलिए उसे हम HIV इन्फेक्शन कह रहे थे। एक्वायर्ड इसको क्यों कह रहे हैं, क्योंकि ये हमें बहुत सारी बीमारियां इससे हमें होने लग गई है, कोई सा भी बैक्टीरिया हमको को आके हमको इन्फेक्ट करने लग गया है, तो ये क्या बन गया, एक ग्रुप बन गया किसका, बीमारियों का, इसे हम क्या कह रहे हैं, इसीलिए सिंड्रोम कह रहे हैं। तो HIV और एड्स में यही डिफरेंस है कि HIV में हमें केवल एक इन्फेक्शन था और एड्स में हमें लास्ट में आते आते HIV में हमें बहुत सारी बीमारियां का सामना करना पड़ रहा है, तो वो क्या बन गया, एक सिंड्रोम बन गया, एक बीमारियों का ग्रुप बन गया है। तो इसके एंड स्टेज के बारे में भी हम बात कर ही लेते हैं। Rapid fall in C D four cell count जो है हमारी टी हेल्पर सेल है वो लेस देन टू हंड्रेड हो जाएगी। रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो सकता है, यानी कि जैसे टीबी जैसी बीमारियां भी आपको हो सकती है, जीआईटी कैंसर आपको हो सकता है, सीएनएस इन्फेक्शन हो सकता है, आप याददाश्त खोने लग जाते हो। तो इस तरीके की इन्फेक्शन और इस तरीके की कई बीमारियां आपको इसमें हो सकती है लास्ट स्टेज तक। सो HIV के बारे में हमने आज देखा, उसके Replication के बारे में, उसके Transmission के बारे में, ये क्या होता है, इसकी History के बारे में। आई होप आपको वीडियो अच्छे से समझ में आया होगा। तो आपको अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने क्लासमेट के साथ और लाइक करें। धन्यवाद।